भानु प्रतापपुर विधानसभा उप्चुनाओ के लिए प्रचार आज शाम थम गया यहाँ पर 5 दिसंबर को मतदान होना है इस उप्चुनाओ में 1,95,822 मतदाता अपने मतदिकार का प्रयोग करने वाले हैं कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर प्रयांका शुकला ने सभी मतदाताओं को निर्भीक होकर मतदान करने की अपिल की है उन्होंने कहा कि मतदान आपका संब्धानिक अधिकार है उप्चुनाओ में सभी मतदाता अपने मतदिकार का प्रयोग करें उपचनाव के लिए 256 मतदान केंदर बनाए गए हैं जिसमें से 82 मतदान केंदर नकसल संबेदंशील और 17 मतदान केंदर अती नकसल संबेदंशील और 23 मतदान केंदर राजनितिक रूप से संबेदंशील हैं इस उप चुनाव में भाजपा की ओर से ब्रह्मा नंद नेताम और कॉंग्रेस की ओर से सावित्री मंडावी मैदान में हैं और इस विशह पर ज्यादा जानकरी के लिए हमारे साथ फोन लाइन पर मौझूद है कांकेर से हमारे संबादाता जैयन्त रंगारी जैयन्त आप लाइन पर हैं आप मेरी आवाज सुन रहे हैं जी मैं आपके आवाज सुन पा रहा हूँ जो माहूल है वो काफी रोमांचक है यहाँ पर त्रीकोणी मामला हो चुका है भाजपा ने अपने प्रत्यासी ब्रह्म्हनन को उता रहा है मैदान पे तो वहीं कॉंग्रेस ने सावित्री मंडावी को कॉंग्रेस से पार्टी से टिकेट दिया हुआ है तो वहीं सर्वादि प्रत्यासी के प्रचार प्रशार के लिए निकल चुके हैं आपको बता दूँ कि विधान सभा क्रमांक अस्ति भानुफ परतापूर में 2018 में जो मनोज मंडावी उन्होंने अपने प्रतिद्वंदी को 26,430 वोट से हराया था और उस्तार 1962 में पहली बार यहाँ पर चुना हुआ था जिसमें जो है निर्दली प्रत्यासी राम प्रशाद जी ने जीत हासिल गिया था दो हजा उन्निस सो पैसट सो लेकर 2018 साथ तेरा बार जो है चुटा हो चुके हैं और अभी जो है लगबग साफ हजार मदाता है उनमें इजाफा हुआ है लगबग इस विधान सभ आखे एरिया संवेदन constitu भी है हमने अभी समाचार में बताया कि कुछ अती संवेदritis ने नकसल को लेके तो वहां पर सुरक्षा के क्या इंतिजाम किये गये हैं कुछ kalau मदांई रहां मदान केंडरा हैंुरा जो राजनिजिक रूप से भी है वहां पर सुर ओप सीयाँ फालिक वोट करेंगे। अच्छा कौन कौन से इस्टार प्रचारक दोनों प्रकाव्त है तो पहले से स्टार प्रकारक क्लिए कौन क्लिए काई है। देखिए जो जुुझन tomorrow, को कॉझन सान है, दोप्टर रमनें शुक्रियों में। और कॉंग्रेस पार्टी से मुख्य मंत्री वुपईज वगेल आई हुए थे बहार से तो वसे कोई श्टार परशारक नहीं आया थे जिस्टिस गड़ के ही जो लोग थे वही लोग जो है यहाँ पर परशार परशार करने के लिए आई हुए थे ठीक है आपके इस जानकारी के लिए लेकिन सबसे हम मतदाताओं से यही अपील करेंगे कि जब पांच तारीकों चुनाओं हो तो आप अपने मत का निर्भीकता से प्रयोग करें क्योंकि मतदिकार आपका अधिकार है और यह थे हमारे संबादाता है जयनतरंगारी जो कांकेर से हमें जानकारी दे रहे थे इस उप्चुनाओं के बारे में पढ़ते हैं